हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में सुरक्षित होंगे। मैं Anuradha प्रियदर्शनी आज अपने चैनल Current Affairs Master पे अपना नेक्स्ट वीडियो लेके आई हूँ। ये video important grasslands of world है। इस topic से ईजिली किसी भी एग्जाम में एक से दो मार्क्स ईजिली स्कोर किया जा सकता है और ऑलमोस्ट हर एक एग्जाम में इससे क्वेश्चंस रहता ही है। तो ये ईजिली एक से दो मार्क्स आपको दे देगा। सो प्लीज़ इस topic पे ध्यान दीजिएगा। बहुत कम ग्रासलैंड्स हैं, 12 से 13 हैं और आपको, आप इसको ईजिली याद रख सकते हैं। आशा करती हूँ आपको मेरा चैनल और मटेरियल अच्छा लग रहा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और हाँ, बेल बटन प्रेस करें ताकि मेरी जितनी भी अपकमिंग वीडियोस होंगी इसका नोटिफिकेशन आपके पास आएगा। So let's start the video. चलिए सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि ग्रासलैंड क्या होता है। Grasslands are area where the vegetation is dominated by grasses and other non woody flowering plants. About one quarter means 25% of the earth land is covered with grassland. In many areas grassland जो होता है वो डेजर्ट को फॉरेस्ट से सेपरेट करता है, या आप यूँ भी कह सकते हैं कि ये डेजर्ट और फॉरेस्ट के बीच में होता है ग्रासलैंड। और मोस्टली जो जहाँ पे नेचुरली ग्रासलैंड्स होते हैं वहाँ पे मेनली 500 टू 900 एम एम ये पर ईयर रेनफॉल जहाँ पे इतना इसके रेंज में होता है वहीं पे ग्रासलैंड्स होते हैं। इसके बाद मैं आपको मेजर ग्रासलैंड्स और वो कहाँ कहाँ पे हैं ये बताती हूँ। इससे पहले आप एक और बात जान लीजिए कि ग्रासलैंड्स जो है, मेजर जो ग्रासलैंड्स है वो अफ्रीका और अमेरिका, आइदर नॉर्थ अमेरिका या फिर साउथ अमेरिका में डोमिनेटेड है। इसके बाद यूरोप या फिर ऑस्ट्रेलिया कह लें, इन सब पोर्शंस में एक से दो ग्रासलैंड्स हैं। हर एक कॉन्टिनेंट में ग्रासलैंड है एक्सेप्ट अंटार्कटिका। इसके बाद आपका आता है पेरी ग्रासलैंड, हमारा फर्स्ट ग्रासलैंड, ये नॉर्थ अमेरिका में है। और पेरिस के बारे में मैं आपको एक और बता दूं, इसको bread basket of the world भी बोला जाता है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा वीट का प्रोडक्शन होता है। इसके बाद है हमारा पंपास ग्रासलैंड, ये साउथ अमेरिका में है। ये दोनों बहुत फ्रिक्वेंट है किसी भी एग्जाम के लिए, सो प्लीज़ आप इस पर ध्यान दीजिएगा। डाउन्स ग्रासलैंड ये ऑस्ट्रेलिया में है। सवाना ग्रासलैंड ये सेंट्रल अफ्रीका में है। इसके बाद हमारा आता है कंपास ग्रासलैंड जो कि ब्राज़ील में है। इसके बाद है पुस्तास ग्रासलैंड जो कि हंगरी और उसके सराउंडिंग एरियाज में आता है। इसके बाद है हमारा वेल्ट ग्रासलैंड जो कि सदर्न अफ्रीका में आता है। इसके बाद हमारा स्टेपी ग्रासलैंड है, वो यूरोप, वेस्ट रसिया और सेंट्रल एशिया के पार्ट्स में आता है। इसके बाद हमारा मंचूरियन ग्रासलैंड्स जो मंगोलिया और चाइना में आता है।
इसके बाद है हमारा सेंटरबरी ग्रासलैंड जो कि न्यूजीलैंड में आता है। और इसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट है लॉन्स ग्रासलैंड जो कि कोलंबिया, वेनेजुला और गुआना इन तीनों क्षेत्र में आता है। इसके बाद मैं आपको इसके बाद क्लाइमेट के बेसिस पे ग्रासलैंड्स को दो मेजर कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, ट्रॉपिकल और टेम्परेट। ये बहुत सारे एग्जाम्स में पूछ भी लिया जाता है कि ये ग्रासलैंड टेम्परेट में आता है या ट्रॉपिकल में आता है, तो इसलिए मैंने सोचा ये भी मैं आपको कवर करा देती हूँ। तो देखिए, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स जो होता है वो मोस्टली नियर द इक्वेटर और between the Tropic of Cancer और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में होता है। इसको सवाना भी बोला जाता है। और tropical grasslands have a tropical continental climate where in wet और ड्राई सीजन्स कम अल्टरनेटली। यहाँ पे एवरेज मंथली टेम्परेचर जो होता है वो 64 डिग्री सी होता है। इसके बाद आता है हमारा टेम्परेट ग्रासलैंड्स। टेम्परेट जो होता है वो मोस्टली मिड लैटिट्यूड में या north of Tropic of Cancer या south of Tropic of Capricorn के एरिया में ये ग्रासलैंड्स मोस्टली होते हैं। यहाँ पे वार्म और ह्यूमिड समर होता है। एवरेज समर के टाइम पे 18 डिग्री टेम्परेचर रहता है और विंटर्स के टाइम पे 10 डिग्री इसका टेम्परेचर रहता है। अब इसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन कौन से ग्रासलैंड्स को किस किस कैटेगरी में रखा गया है वो मैं आपको बताती हूँ। ट्रॉपिकल में लानोस और सवाना है और स्टेपी भी है। इस देखिए इसमें एक एक्सेप्शन है, स्टेपी जो है वो दोनों कैटेगरीज में आएगा क्योंकि स्टेपी जो होता है इसका एरिया बहुत बड़ा होता है तो ये दोनों ही कैटेगरी में आएगा। फिर से मैं आपको बता दूं, ट्रॉपिकल में लानोस, सवाना और स्टेपी ये तीनों ग्रासलैंड्स आएंगे और टेम्परेट में पेरी, पंपास, सेंटरबरी, प्रेरीज और स्टेपी, अगेन स्टेपी इसमें भी आएगा। ठीक है, इसी के साथ अगर आपको मेरा चैनल और मटेरियल अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल बटन प्रेस करके रखिए ताकि मेरे जितने भी अपकमिंग वीडियोस होंगे मैं आपको इसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगा। मैं ऐसे ही छोटे-छोटे टॉपिक्स कवर कराने की कोशिश करूंगी जो श्योर एंड शॉर्ट, पहले हमें किसी भी एग्जाम के लिए वो टॉपिक कवर करना चाहिए जो श्योर शॉर्ट हमको मार्क्स दे दे। ये टॉपिक्स भी उन्हीं टॉपिक्स में आता है जो श्योर शॉर्ट आपको एक से दो नंबर आपका पक्का रहेगा एग्जाम में। मैं ऐसे ही छोटे-छोटे टॉपिक्स कवर कराने की कोशिश करूंगी। अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगे तो मेरे साथ बने रहिएगा। अपकमिंग सिक्सटी सिक्स्थ बीपीएससी के लिए मैं आपको सारे topics as soon as possible cover करा दूंगी। Okay, thank you.